हाय फ्रेंड्स, सलाम अलैकुम। आज हम बच्चों के लिए डायपर बनाना बताएँगे। गर्मी में यूज़ करने वाला डायपर जो कि आपके गर्मियों में पहनाने के लिए पूरी तरह से कंफर्टेबल होगा। आपके बच्चों को ज़रा सी गर्मी का एहसास भी नहीं होगा और कपड़े भी गीले नहीं होंगे और बच्चों को बहुत आराम रहेगा। इस तरह का डायपर हम पहली बार आपको बताने जा रहे हैं। डायपर तो हमने बहुत तरीके से बनाना बताया है, लेकिन ये कुछ अलग तरह का डायपर है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस डायपर को बनाने के लिए हमें कपड़े की लंबाई चौड़ाई सेम लेनी होगी, जिस तरह से आम डायपर को बनाया जाता है। बस इसकी कटिंग थोड़ा सा अलग होगी। तो लंबाई हमने रखी है इसकी पंद्रह इंच, चौड़ाई हमने नौ इंच ली है। ये हमारे पास इतना बड़ा कपड़ा था तो हमने उसी के हिसाब से इसकी कटिंग की है। अगर आपको बच्चों की साइज़ अगर बड़ी रखनी हो तो इसकी लंबाई चौड़ाई आप बढ़ा सकती हैं। कुर्ती से बचा हुआ कपड़ा है उसी को हमने यूज़ किया है। तो ये देखिए हमें नीचे भी एक पार्ट कपड़ा लगाना होगा तो उसे हम ये वाला कपड़ा कट करके इसे लगाएंगे, क्योंकि हमारे पास बड़ा बड़े साइज़ का कपड़ा नहीं है तो इसे हम उसी साइज़ का कपड़ा कट करके ज्वाइंट करेंगे। तो पहले ऊपर वाले कपड़े की हम कटिंग करेंगे, क्योंकि ये हमारा पूरा डायपर के साइज़ का कपड़ा है तो इसे हम इस तरह से फोर फोल्ड में कर लेंगे। देखिए इसकी चौड़ाई साढ़े नौ है, लेकिन कटिंग करेंगे तो ये नौ इंच हमें इसकी चौड़ाई रखना है और लंबाई इसकी आठ की डबल यानी कि सोलह इंच लंबाई है। तो इसे हम फोर फोल्ड में इस तरह से कर लेंगे और यहाँ से हम इसकी चौड़ाई नापेंगे। नीचे की चौड़ाई ढाई इंच ढाई इंच पे हम निशान लगा देंगे। तो ढाई इंच निशान लगाने के बाद हमें राउंड नहीं देना है, हल्का सा हमें इस तरह से तिरछा निशान ऊपर तक लगा लेना है, क्योंकि हमने सभी डायपर में राउंड वाला निशान लगा करके इसकी कटिंग की थी, लेकिन इसमें हमने सीधा निशान लगाया है इस तरह से। ये बिल्कुल अलग तरह का डायपर है। देखिए हमने इस तरह से इसकी कटिंग की है, बिल्कुल सिंपल सा, बहुत ही आसान तरीके से ये घर में बन जाएगा। तो हमने एक पार्ट की कटिंग कर ली है, अब दूसरे पार्ट को भी हमें लगाना होगा। तो वो वाला कपड़ा हमने ये लिया है, ये कपड़ा थोड़ा सा लंबाई चौड़ाई में फ़र्क है तो इसे हम ज्वाइंट करके यहाँ से सिलाई लगा करके इसको ज्वाइंट करके हम इसका डबल पार्ट बनाएंगे। और सभी डायपर में हमने अंदर पॉलीथीन यूज़ किया है, जितनी भी वीडियो हमने अपने चैनल पे डाली हुई है, लेकिन इस डायपर में हम इस थैले का यूज़ करेंगे जो कि आपको मार्केट से सब्ज़ी वगैरह लाने में मिलता है, क्योंकि गर्मियों में अगर प्लास्टिक यूज़ करेंगे तो उससे हो सकता है बच्चों को थोड़ा दिक्कत हो, इसलिए हमने यहाँ पर इस वाले थैले का यूज़ किया है। बस हमें डायपर को थोड़ा सा मोटा बनाने के लिए इसको अंदर लगाना है। अगर आपके पास कोई भी मोटा सॉफ्ट कपड़ा हो तो उसे भी आप इसकी जगह यूज़ कर सकती हैं। तो इस थैले को पहले हम इस तरह से कटिंग करके इसी इसकी साइड को हम खोल लेंगे। इस तरह से हमने इसको खोल के रख लिया है। अब इसके ऊपर हम डायपर वाले कपड़े को रखेंगे और फिर नीचे की साइड हम एक और कपड़ा लगाएंगे। यही वाला सेम कपड़ा हमें लगाना है। अगर दूसरा कपड़ा भी हो तो आप लगा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इस कपड़े को हम ज्वाइंट करेंगे, ज्वाइंट करके इसको लगाएंगे और चारों तरफ से हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने चारों साइड से सिलाई लगा ली है। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है हम सारे कपड़े को कट कर देंगे। किनारे का जो भी कपड़ा बचा हुआ है ना, ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसे हम सारे कपड़े को और थैले वाले कपड़े को भी हम कट कर देंगे। उसके बाद फिर हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे।
हमने डायपर के चारों तरफ के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया है। जितना भी हमारा कपड़ा इधर उधर निकला हुआ था हमने सारे कपड़े को कट कर दिया है। अब इसकी हम सिलाई शुरू करेंगे। तो देखिए हमने पाइपिंग भी उरेब कट की है और सीधी सीधी दो पट्टियाँ भी हमने कट की हैं। इन पट्टियों को हम यूज़ करेंगे कमर में बंधन की जगह और पाइपिंग को हम साइड में लगाएंगे। तो देखिए पट्टी की लंबाई हमने रखी है 25 इंच। हमने दो पट्टियाँ एक ही साइज़ की कटिंग की है। इसको हम साइड में लगाएंगे ऊपर की साइड। अब ये जो पाइपिंग हमने कट की है इसको हम एक साथ इस तरह से जॉइंट करेंगे और दोनों साइड हम यहाँ और यहाँ दोनों साइड हम पाइपिंग की जगह इसे सिलाई करेंगे। तो पाइपिंग हम एक साइड से इस तरह से सिलाई करके दूसरी साइड फोल्ड करके हम इसकी पाइपिंग बना लेंगे। देखिए हमने पाइपिंग की सिलाई कर ली है। हमारा दोनों तरफ का डायपर का दोनों पार्ट हमने तैयार कर लिया है। अब हम, हमने ये थ्री पार्ट में डायपर को बनाया है। अंदर हमारा वो थैले वाला कपड़ा है और दोनों साइड हमने कपड़ा यूज़ किया है। इसके बाद हमने ये जो दो लंबी लंबी पट्टियाँ कट की हैं इसकी बारी आती है। सबसे पहले हम इसको इस तरह से रखेंगे और दोनों में हम कट लगा लेंगे। बिल्कुल सेंटर में हम इस तरह से कट लगा लेंगे। इस वाली पट्टी में भी हम बीचों बीच कट लगा लेंगे। ये हमने सेंटर के लिए निशान लगाना ज़रूरी होता है। अब डायपर में भी बिल्कुल सेंटर में हम यहाँ छोटा सा कट लगाएंगे ताकि हमें सिलाई करने में दिक्कत ना हो। इस साइड भी हम उसी तरह छोटा सा कट लगा लेंगे। चाहे तो आप चाक से निशान भी लगा सकती हैं, लेकिन हमने यहाँ पे कट लगा दिया है। दोनों साइड हमने कट लगाने के बाद इसकी हम उल्टी साइड रखेंगे और इस पट्टी का ये जो हमने निशान लगाया है इसको इस निशान से मिलाते हुए इस तरह से हम पट्टी को रखेंगे। दूसरी साइड भी हम उसी तरह से पट्टी को निशान से निशान मिलाते हुए हम इस तरह से रखेंगे। अब दोनों पट्टियों पर एक एक सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इस पट्टी को हम सीधी साइड इस तरह से पलट देंगे और फोल्ड करके इस पर इस तरह से एक सिलाई लगा लेंगे और इस लंबाई में हम पूरी सिलाई लगाएंगे। शुरू से लेकर के एंड तक हमें सिलाई लगा लेना है। देखिए हमने दोनों साइड इस तरह से पट्टियों को सिलाई करके तैयार कर लिया है। ये हमारा डायपर बनके तैयार है। इसको अब यूज़ किस तरह से करना है तो हम इसको इस तरह से रखेंगे। दोनों साइड इस बेल्ट को हम इस तरह से नॉट लगा देंगे इस तरह से। बच्चों को पहनाना है इसी तरह से नॉट लगा करके। अगर आपके बच्चे थोड़ा हेल्दी हो तो इसकी चौड़ाई और ज़्यादा बढ़ा सकती हैं, अगर थोड़ा पतले हो तो इसकी चौड़ाई और कम कर सकती हैं। इसको यूज़ करने के लिए हमें इस तरह से चार पांच गद्दियाँ पहले बनानी होंगी और इन गद्दियों को एक एक पीस यूज़ करना है। जिस तरह से अगर आधे एक घंटे बाद अगर एक गद्दी ख़राब हो जाती है तो फिर इस गद्दी को हम चेंज करेंगे और इसकी जगह दूसरा कपड़ा हम यूज़ कर लेंगे। फिर उसके बाद हम इस बंधन को यहाँ से नॉट लगा देंगे। इस अगर चाहें तो यहाँ चिप्स भी लगा सकती हैं चिपकाने के लिए, या बटन का भी यूज़ कर सकती हैं, लेकिन ये अगर बंधन रहे तो ये काफ़ी आसान होगा।
इस तरह से हम नॉट लगा करके बच्चों को पहना सकते हैं। ये पूरी तरह से बच्चों के लिए कंफर्टेबल रहेगा। इस तरह से हमारा डायपर तैयार हो चुका है। ये जो हमने अंदर कपड़ा रखा हुआ है, इसको आप टाइम टाइम से चेंज करते रहिए, आपका डायपर भीगेगा नहीं, ख़राब नहीं होगा। और अगर आपके बच्चों की कमर थोड़ा पतली हो तो यहाँ आप प्लास्टिक लगा लें या साइड से भी इसकी चौड़ाई थोड़ा कम कर सकती हैं। अगर बच्चे हेल्दी हो तो इसकी चौड़ाई बढ़ा भी सकती हैं, लेकिन ये जो साइड से खुला हुआ पार्ट है ना, इसकी वजह से बच्चों को बहुत आराम रहेगा, गर्मी में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये डायपर गर्मियों के लिए बहुत ही यूज़फुल है। तो इस तरह से आप घर पर बच्चों के लिए डायपर बना सकती हैं और अपने बच्चों को यूज़ कर सकती हैं। बच्चे भी सेफ़ रहेंगे और आपके बच्चों का कपड़ा भी सेफ़ रहेगा और मार्केट से डायपर भी नहीं ख़रीदना होगा। तो उम्मीद है कि आज की हमारी डायपर की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।